प्लेस की हुई थी, इसे हम लोग यहाँ पे विन करने वाले हैं। ओके, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपनी इस एंट्री को यहाँ पे विन कर लिया है। ओके, तो हेलो गाइस, वीडियो का थंबनेल देख के आप लोग समझ गए हो कि आज का ही हमारा वीडियो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट और नॉलेजेबल होने वाली है। मैंने ऑलरेडी अपनी एक ट्रेड प्लेस कर रखी है और जिसमें हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि इस ट्रेड को मैं यहाँ पे विन करने वाला हूँ। अभी ये ट्रेड हमारे अपोजिट डायरेक्शन में जा रही है, बट यहाँ पे मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि ये ट्रेड हमें विन करके देने वाली है। ओके, तो यहाँ पे टेन सेकंड रहेंगे और इस ट्रेड को विन करने के बाद इसके पीछे का लॉजिक मैं आप लोग को बताऊंगा इस ट्रेड में यहाँ पे मैंने एंट्री क्यों प्लेस करी है। ओके, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मैंने कितने अच्छी तरीके से अपनी ट्रेड को विन किया है। ओके, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मेरी श्योरिटी कितनी ज़्यादा सही थी और मैं ये strategy हमें कितनी अच्छी तरीके से श्योर शॉट देती है। ओके, तो यहाँ पे आप लोग को बता दूं मेरा एक TELEGRAM चैनल भी है जहाँ पे मैं रोज़ आप लोग के लिए हंड्रेड परसेंट श्योर शॉट वाले ट्रेड्स प्रोवाइड कर, प्रोवाइड करता हूँ और रोज़ कंपाउंडिंग्स भी करवाता रहता हूँ। ओके, तो आप लोग मेरे TELEGRAM चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, आपको अपनी स्क्रीन पर दिख रहा होगा और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यहाँ पे इस ट्रेड के पीछे का लॉजिक अगर मैं आप लोग को समझाऊँ तो इस ट्रेड के पीछे का लॉजिक क्या था, ये जो भी मैंने इंडिकेटर्स लगा रखी थी ये सिर्फ एक कंफर्मेशन के लिए थी और इस strategy के लिए आप लोगों को कुछ भी नहीं आना चाहिए, सिंपल सा एक candle reaction पता होना चाहिए और snr लेवल ड्रॉ करने आने चाहिए। जो किसी को भी snr लेवल ड्रॉ करने नहीं आते आप लोग मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं, इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी काफी ज्यादा वीडियोस अपलोड कर रखे, तो आप लोग snr लेवल और candle reaction भी सीख सकते हैं। ओके, इस ट्रेड के पीछे का लॉजिक मैं अगर आप लोग को समझाऊँ तो इस ट्रेड में मैंने यहाँ पे क्यों एंट्री प्लेस करी थी, अगर आप लोग यहाँ पे प्रीवियस डाटा में देखें तो यहाँ पे market ने काफी बार सपोर्ट लिखी ऊपर गया, तो यहाँ पे मैंने अपने एक सपोर्ट लेवल ड्रॉ कर दिया था। सपोर्ट मतलब जो हमारा snr होता है उसे ही हम लोग सपोर्ट और रेजिस्टेंस बोलते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन लेता हूँ, तो यहाँ पे मैंने हॉरिजॉन्टल लाइन ले ली और यहाँ पे सबसे पहले मैं कुछ अपने snr लेवल्स ड्रॉ कर देता हूँ। पहला हमारा snr ये आ रहा है और इसको ही मैं क्लोन लेके अपने एक नीचे भी इसे ड्रॉ कर देता हूँ। ओके, और इसका ही अगर हम लोग क्लोन लेके और नीचे ड्रॉ करना चाहें तो यहाँ पे भी एक हम लोग अपना snr लेवल ड्रॉ कर सकते हैं। जब market यहाँ पे आया, market ने यहाँ पे कुछ candle के रिएक्शन ऐसे दिखाया हमें कि हाँ भाई ये candle ऊपर जा सकती है। इसके बाद market में मैंने यहाँ पे अपनी एक एंट्री प्लेस कर दी क्योंकि यहाँ मेरा एक snr लेवल आ रहा था। अभी तो आप लोग को अच्छी तरीके से समझ में नहीं आया होगा कि यहाँ मैंने किस लॉजिक के ऊपर एंट्री प्लेस करी है, बट वीडियो को एंडिंग तक देखना तो आप लोग को डेफिनेटली समझ में आने वाला है कि आप लोग इस strategy के ऊपर कैसे एंट्री प्लेस कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे मैं आप इन सबको क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पे आप लोग को एक और चीज़ बता दूँ, मैं गिव अवे चैलेंजेस करता रहता हूँ और गिव अवे को विन करने के लिए आप लोग करना कुछ भी नहीं, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना है। वीडियो को पूरा देखने के बाद एंडिंग में आप लोग को बेस्ट कमेंट करनी है, जो किसी के बेस्ट कमेंट्स होंगे उन्हें मैं टेन टेन थाउजेंड का गिव अवे करता हूँ। ओके, तो यहाँ पे आप लोग को एक और चीज़ बता दूं, हमें market के ट्रेंड को फॉलो करना पड़ता है। अगर market अप ट्रेंड में है तो हमें ग्रीन candle पे ट्रेड लेनी है, हमें market के अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेड प्लेस नहीं करनी। जैसे कि market अगर नीचे जा रहा है और यहाँ पे हम लोग ग्रीन candle पे एंट्री प्लेस कर रहे हो तो यहाँ पे हमें ये गलती नहीं करनी। अगर market अप ट्रेंड में तो यहाँ पे हमें ग्रीन candle पे एंट्री प्लेस करनी है, और अगर market डाउन ट्रेंड में है तो हमें राइट candle पे एंट्री प्लेस करनी है। ये तो हो गई मेरी पहली बात कि हमें market के ट्रेंड को फॉलो करना है, market के ट्रेंड के अपोजिट डायरेक्शन में कभी भी एंट्री प्लेस नहीं करनी है। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे market ओवरऑल अप ट्रेंड में था, तो यहाँ पे मैंने एक अपनी अपसाइड के लिए एंट्री प्लेस करी थी। बट यहाँ पे अगर आप लोग को और भी कुछ एग्जांपल्स लेके बताऊँ, यहाँ पे अगर आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर हमारा काफ़ी अच्छा एक snr लेवल आ रहा था। ओके, सबसे पहले यहाँ पे मैं हॉरिजॉन्टल लाइन लेता हूँ और यहाँ पे अपना एक snr लेवल ड्रॉ कर देता हूँ। ओके, तो यहाँ पे मैंने अपने एक, एक snr लेवल ड्रॉ कर दिया। हमें कभी भी snr लेवल एक लाइन में ड्रॉ नहीं करना होता है, इसे हम लोग अपने एक प्रॉपर जोन में कन्वर्ट कर देते हैं। तो ओके, मैंने यहाँ पे अपने एक जोन बना दिया, ये आप लोग देख सकते हैं इतना सा हमारा एक जोन हो गया snr लेवल का। अगर आप लोग देख रहे हो तो प्रीवियस डे में, मतलब प्रीवियस market ने यहाँ पे काफ़ी अच्छे रिस्पेक्ट दिया, market इसे ब्रेकआउट ऊपर देकर गया और यहाँ पे वापस market नीचे आ गया। मतलब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जहाँ पे market अपना टाइम स्पेंड करे तो वहाँ पे आप लोग समझिए कि ये हमारा काफ़ी ज़्यादा अच्छा snr लेवल है। और जब market वापस आया तो market ब्रेकडाउन दे गया, दे गया और वापस ऊपर आया तो market ने यहाँ पे इसे एक रेजिस्टेंस लेवल की तरह बिहेव किया। अगर आप लोग देख पा रहे हो तो market वापस ऊपर गया, ब्रेकआउट दे, देखिए ऊपर गया और market यहाँ पे वापस नीचे है, market ने रिटेस्ट किया और ऊपर गया। जब market वापस इसके पास आया तो यहाँ पे आप लोग अपनी इस candle पे एंट्री प्लेस कर सकते हैं, ग्रीन candle पे। और भी कुछ ऐसे एग्जांपल्स लेके मैं अगर आप लोग को बताऊं तो market यहाँ से snr लेवल ड्रॉ कर चुका था हमारा और ऊपर गया market. ऊपर जाने के बाद अगर आप लोग यहाँ पे देखें तो ऊपर से हमें विक देखने के लिए मिली हमारे सेम लेवल के पास, मतलब जहाँ से हमारा snr लेवल था वहीं से हमें विक देखने के लिए मिली, तो हम लोग अपनी इस रेड candle पे एंट्री प्लेस कर सकते थे। बट अगर आप लोग बिल्कुल एक snr लेवल के ऊपर डिपेंड होकर एंट्री प्लेस करने वाले तो ये तो आप बिल्कुल बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। यहाँ पे आप लोग candle reaction भी आना चाहिए, जैसे कि मैंने अभी आप लोग को इस candle का बताया यहाँ पे। ओके, किसके ऊपर मैंने एंट्री, ओके, तो यहाँ पे मैंने इस candle पे आप लोग को बताया था कि यहाँ पे आप लोग अपनी एक एंट्री प्लेस कर सकते थे। आप लोग को यहाँ पे candle reaction नहीं आता तो यहाँ पे आप लोग अपनी एंट्री प्लेस नहीं कर सकते, क्योंकि ओवरऑल market यहाँ पे एक अपने अप ट्रेंड में है। बट ओवरऑल देखा जाए तो market यहाँ से एक डाउन ट्रेंड में आ रहा। तो यहाँ पे मैंने अपनी एक राइट साइड में एंट्री प्लेस कर दी राइट candle पे। ऊपर से हमें विक देखने के लिए मिली लाइव market में कैसा बिहेवियर दिया होगा इस candle ने, ऊपर गया market और यहाँ से नीचे आ गया हमारे सेम snr लेवल के पास। तो यहाँ पे हम लोग अपनी एंट्री प्लेस कर सकते थे। ओके, तो अगेन आप लोग देखें तो यहाँ पे तो हम लोग कर ही सकते हैं अपने एंट्री प्लेस। ओके, तो यहाँ पे और भी कुछ एग्जांपल्स लेके मैं आप लोग को बता देता हूँ। ओके, तो यहाँ पे तो मुझे कोई भी अच्छा सा एग्जाम्पल नहीं मिल रहा है। ओके, तो हाँ, यहाँ पे अगर आप लोग देखें तो यहाँ पे मैं एक और एग्जांपल लेके आप लोग को समझा देता हूँ। यहाँ पे हमारे एक snr लेवल आ रहा है, मैं इसे ही अपने जो snr लेवल थे उन्हें नीचे ले आता हूँ और इन्हें एक प्रॉपर जोन में कन्वर्ट कर देता हूँ। ओके, तो यहाँ पे मैंने अपने एक प्रॉपर जोन बना दिया, market ने यहाँ से रिस्पेक्ट लेके ऊपर गया। अगेन market जब यहाँ पे आया, नीचे आया और market ने यहाँ पे कैसा प्रेशर शो किया, market ने यहाँ पे अपने अपसाइड के लिए प्रेशर शो किया। तो यहाँ पे हम लोग अपनी इस ग्रीन candle पे एंट्री प्लेस कर सकते थे और जिसमें हम लोग 100% विन करते। और अगेन market यहाँ पे आया, बाइंग का प्रेशर शो करा, तो इस candle पे हम लोग अपनी एंट्री प्लेस कर सकते थे और यहाँ पे हम लोग 100% अपनी इस ग्रीन candle में एंट्री प्लेस करके यहाँ पे विन करते। और यहीं पे अगर यहाँ पे देखा जाए तो market वापस आया हमारे snr लेवल के पास, यहाँ पे यहाँ पे बाइंग का प्रेशर शो करा, हम लोग इस ग्रीन candle पे एंट्री प्लेस कर, प्लेस कर सकते थे और अगेन market नीचे आया, बाइंग का प्रेशर शो करा, इस ग्रीन candle पे हम लोग अपनी एंट्री प्लेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आप लोग कितने सिंपल लॉजिक्स के ऊपर अपनी एंट्री प्लेस करके काफ़ी अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे मुझे अगर और भी एग्जांपल्स देखने के लिए मिलते तो यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे अगर आप लोग देख पा रहे हो तो यहाँ पे मुझे एक और snr लेवल देखने के लिए मिल गया जिस पे भी हम लोग अपनी काफ़ी अच्छी एंट्री प्लेस कर सकते थे। ओके, तो यहाँ पे मैंने अभी बस इतना सा ही देखा और यहाँ पे अगर मैं प्रीवियस डाटा में देख के बताऊँ तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं market ने कितने अच्छे तरीके से हमारे इस snr लेवल को रिस्पेक्ट देके बार बार यहाँ से बाउंस बैक गया है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं market ने यहाँ पे रिस्पेक्ट दी और अगेन market यहाँ पे इसे ब्रेकआउट देके ऊपर गया, market यहाँ पे आया हमारे snr लेवल के पास। तो यहाँ पे हम लोग इस अपनी ग्रीन candle पे एंट्री प्लेस कर सकते थे। और किस लॉजिक के ऊपर अगर आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमें एक छोटी सी ब्रेक देखने के लिए लाइव market में market नीचे आ रहा होगा और ऊपर क्या जैसे ही, तो यहाँ पे हम लोग ऊपर जाने के साथ ही साथ अपनी एक ग्रीन candle पे एंट्री प्लेस करते हैं और इस ग्रीन candle पे हम लोग अपने ट्रेड को विन कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे भी अगर आप लोग देख पा रहे हो अगेन यहाँ पे market नीचे आया, इसे ब्रेकआउट के ऊपर गया हमारे snr लेवल को नीचे आया, यहाँ पे बाइंग का प्रेशर शो करा, हम लोग इस ग्रीन candle पे अपनी एंट्री प्लेस कर सकते थे। तो आप लोग देख सकते हैं हम लोग कितना अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर, कर सकते हैं इतने सिंपल लॉजिक्स के ऊपर। आप लोग को सारे जो यूट्यूबर्स है काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट बना के बता देते हैं कि हाँ भाई ये लगा लो वो लगा लो, इतने इंडिकेटर्स लगा लो और ये आना चाहिए आपको वो आना चाहिए, बहुत कुछ पता नहीं क्या क्या बोल देते हैं। बट आप लोग बिल्कुल सिंपल लॉजिक्स के ऊपर अपनी ट्रेड प्लेस कर सकते हैं और आप लोग काफ़ी अच्छे प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। अगर आप लोग इस ही strategy पे कुछ दिन वर्क करते हैं तो आप लोग काफ़ी अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे और भी कुछ अगर मुझे एग्जाम्पल्स देखने के लिए मिलते हैं, यहाँ पे मुझे यहीं पे एक एग्जाम्पल देखने के लिए मिल गया है। यहाँ पे मैं सबसे पहले हॉरिजॉन्टल लाइन लेता हूँ। हॉरिजॉन्टल लाइन लेने के बाद अगर मैं आप लोग को बताऊँ, ओके, तो यहाँ पे मुझे अपना snr लेवल देखने के लिए मिला। और अभी मैं इस candle का बिहेवियर अगर आप लोग को बताऊं तो इस candle में आप लोग को बताऊं तो ये candle हमारी 100% रेड में होने वाली है, रेड में बनने वाली है। क्योंकि अगर आप लोग प्रीवियस डाटा में देखें तो यह ये काफ़ी अच्छा अपना snr लेवल है। अगर मैं लाइव market में अभी आप लोग एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ तो, तो यहाँ पे मैं 100% एंट्री प्लेस करता अपने डाउन साइड के लिए और इस स्टेट में 100% काफ़ी अच्छी क्वांटिटी रखता है। यहाँ पे क्या पता मैं अपना सारा कैपिटल लगा देता इस अपनी सिंगल ट्रेड में। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से एक नीचे आ रही। ओके, तो यहाँ पे आप लोग के सामने ही मैं अपनी कुछ लाइव सेशंस लेके बता देता हूँ। यहाँ पे मतलब अपने TELEGRAM चैनल पे कुछ लाइव सिग्नल्स प्रोवाइड करके बता देता हूँ। ओके, तो यहाँ पे मैं सबसे पहले कुछ ओके, तो अभी इसमें तो हमारा कोई भी लाइव ऐसा नहीं बन रहा है कि हम लोग यहाँ पे एंट्री प्लेस कर सकते हैं। जो भी हमारा था सेटअप वो यहाँ पे ऑलरेडी बन चुका है। ओके, तो यहाँ पे अभी हम लोग देखते हैं यूएसडी बीआरएल में हमारा कोई यहाँ पे सेटअप बनता है तो हम लोग अपनी एंट्री प्लेस करेंगे। नहीं, यहाँ पे भी हमें कोई भी अपना snr लेवल देखने के लिए नहीं मिल रहा है। यूएसडी ईजीपीवाई में, ईजीपी में देख लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे भी हम लोग मिस कर चुके हैं। ओके, तो और भी हम लोग देख लेते हैं जहाँ पे हमें काफ़ी अच्छा अपने एक लेवल देखने के लिए मिल जाता है।
ओके, तो अभी तो हमें कहीं पे भी देखने नहीं मिल रहा है जहाँ पे हम लोग अपनी एंट्री प्लेस करें, और ऐसे ही कहीं पे मैं अपनी TELEGRAM चैनल पे आप लोग को सिग्नल प्रोवाइड नहीं कर सकता। अगर ऐसे ही कहीं पे आप लोग को सिग्नल प्रोवाइड कर दूंगा तो काफ़ी अच्छा आप लोग लॉस कर लेंगे। ओके, क्योंकि मेरे TELEGRAM मेंबर्स मेरे ऊपर काफ़ी ज़्यादा डिपेंड्स हैं, तो वो लोग मेरे जो सिग्नल्स होते हैं उन पे अपनी सारी क्वांटिटी लगा देते हैं और उसके बेसिस पे वो लोग काफ़ी अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर लेते हैं। तो आप लोग मेरे TELEGRAM चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ओके, तो यहाँ पे मैं अपनी डाउन साइड के लिए एंट्री प्लेस करने का ट्राई कर रहा हूँ और ये जब हो जाएगा तो इसके बाद मैं यहाँ पे बताता हूँ। ओके, तो यहाँ पे मैंने अपनी डाउन साइड के लिए एंट्री प्लेस कर दी है और यहाँ पे इस ट्रेड में मैं हंड्रेड परसेंट श्योर कि इस ट्रेड को मैं काफ़ी अच्छी तरीके से विन करने वाला हूँ। अगर इसके पीछे का लॉजिक मैं आप लोग को समझाऊँ तो यहाँ पे हमारा ऊपर से एक snr लेवल आ रहा था। सबसे पहले हॉरिजॉन्टल लाइन लेके कुछ अपने लेवल्स ड्रॉ कर देता हूँ, जो कि मैंने आप लोग को पहले ही एक्सप्लेन कर चुके हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मेरे एक snr लेवल आ रहा था, यहाँ पे हम लोग एक snr लेवल ड्रॉ कर सकते हैं और इसका ही क्लोन लेके हम लोग थोड़ा सा और ऊपर अपने इस विक को टच करके, मतलब जो हमारी ये विक है यहाँ पे हम लोग इसे टच करके अच्छा सा लेवल ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पे तो अभी हमारी ये ट्रेड हमारे अपोजिट डायरेक्शन में जा रही है, बट इसमें भी मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि इस ट्रेड को भी मैं यहाँ पे विन करने वाला हूँ। ओके, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये ट्रेड हमारे डायरेक्शन में आने लगी है। यहाँ पे आप लोग candle का बिहेवियर समझो तो यहाँ पे हमें एक काफ़ी ज़्यादा बड़ी विक्स देखने के लिए मिली थी। यहाँ पे बाइंग का प्रेशर आया था और जब market यहाँ पे इसे ब्रेक, ब्रेकडाउन देके नीचे गया तो market वापस रिटच करने आया और market वापस नीचे जा सकता है यहाँ से। अभी आप लोग देखें तो यहाँ पे हमारे पास सिर्फ टेन सेकेंड्स रह गए और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यह क्या, ये हम लोग अपनी जो ट्रेड की प्लेस की हुई थी इसे हम लोग यहाँ पे विन करने वाले हैं। ओके, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपनी इस एंट्री को यहाँ पे विन कर लिया है। ओके, तो आज की वीडियो में बस इतना ही। इतने सिंपल लॉजिक्स के ऊपर आप लोग काफ़ी अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। आज की वीडियो बस इतना ही रखता है। अगर आप, आप लोग को वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। आप लोग मेरे TELEGRAM चैनल ज्वाइन करना ना भूलें। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।